दोस्तो गर आप भी हारदिक पांडिया और रिश्यप पंत को बैतरीन खिलाडी मानते हैं तो विडियो को लाइक जरूर गीजिएगा दोस्तो पहले टीटवेंटी मैच के लिए रिश्यप पंत और पांडिया ने मिलकर ऐसी खतरना का प्रैक्टिस करी के देखकर सब दंग रह गए कैसे दोनों खिलाडियों ने प्रैक्टिस में चोक्यों और छक्कों की परसाथ कर दी आपको पूरा विडियो दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आप सबी को क्या लगता है पांडिया और पंत में बैतर खिलाडी और कप्तान कौन है नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताईएगा तो दोस्तो आईपेल तो खतम हुआ लेकिन सफर शुरू होने जा रहा है पांच मैचों की रोमांच अप टी ट्वेंटी सीरीज के साथ ये वही सीरीज है जिसे खेलने के लिए भारती टीम साउथ एफरीका का दौरा कर रही थी लेकिन उस दोरान ओमनी क्रॉ वन्टी टीम उनसे बिढ़ने जा रही है जब हम साउथ आफरीका का दौरा कर रही थी तो वहाँ पर टेस्ट और वन्टे दोनों सीरीज में हमें मूग की खानी पड़ी थी यकिनान इस बात में कोई शक नहीं कि उनकी टीम का हरे खिलाड़ी वाकई में अच्छी फॉम में लेकिन इस बार बाजी हमारी है हमारी टीम के खिलाड़ी भी जोरदार प्रदेश हैं करने के लिए पूरी तरीके से तयार नजर आ हारा रही है इसका चोटा सा टीजर हम लोग अईबेल में भी देख चुके हैं तो 100 आईबेल में किस तरीके से सबी खिलाड़ीom ने एक च पतार का जायजा भी सब ने लिया और पंत ने भी भरपूर चखके लगाए थे लेकिन अब लग रहा है कि इनी में से दो खिलाडी मिलकर एफरीकी टीम की अकड़ तोड़ने के लिए तयार हैं ये दो खिलाडी और कोई नहीं बलके रिशव पंत और हारदिक पांडिया ही तो हैं दोस्तों दोनों खिलाडियों ने हाली में ऐसी धकड़ बल्ले बाजी कर दी हैं से देखकर साथ एफरीकी टीम के नए नवेले कप्तान भवूमा भी पूरी तरीके से हैरान होने वाले हैं दरसल दोस्तों आपको बता दे कि पहले डी-20 मैच की तैयारियां जोरो शोरों से चल रही है अब फासला भी तो बस मातर एक दिन का ही बचा है एक दिन के बाद हमारी टीम आमने सामने होगी साथ एफरीकी टीम से अरुन जेटली स्टेडियम में दिली के स्टेडियम में पहला मुकाबला खेला जाएगा पांच मैचों की शांदर सीरीज का और दोस्तों ही चोके और छक्के जड़ डाले हारदिक पांडिया और रिर्शपंत ने खबरे तो यहां तक है कि एक हाली में खेलेगे एक इंट्रसकौर्ड मैच में रिर्शपंत के बले से जहां 33 गेंदों में पहत्तर रन निकले तो पांडिया ने भी 49 रनों की धाकड़ पारी खेली वो भी मातरे 22 गेंदों के अंदर दोनों की लड़ियों की इसी तूफानी पारी ने सब कुछ बदल कर रख दिया है और यह एहसास करा दिया है डर का सौट अफरिकी टीम को कि यहां पर दाल नहीं कलने वाली क्योंकि अब पुरानी फॉर्म पुरानी नहीं रही वो फिर से ताजा हो जुकी है है आप दिख पांडिया और पंत की यह बल्लेबाजी कहीं न कहीं पहवूमा को सता सरूर रही होगी और दोस्तों यह खोशी की बात है भारत टीम के लिए कि यह दोनों इतनी शांदर फॉम में हैं इनकी बल्लेबाजी देख द्रविट तक हैरान नहीं परंत दोस्तों आप दोनों इनकी बैटिंग को दस में से कितने नमबर देंगे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताईएगा और ऐसी ताजा खबरों के लिए भी सबस्क्राइब कीजिए हमारे चैनल को तनेवाद